हेलो फ्रेंड, मैं Anand Raj आप सबके बीच। देखिए आपको हम B.Ed 2nd year का देखिए जो कोर्स आपका टेन है, जो समावेशी शिक्षा है, मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन, मतलब उस कोर्स का नाम है। देखिए ये कोर्स ऐसा है कि इसमें क्वेश्चन देखिए आप थोड़ा अपना दिमाग से लिखिएगा तो लिखा जाएगा, क्योंकि देखिए इसमें क्वेश्चन जैसे आपका यूनिट वन हुआ तो इसमें आपका समावेशी शिक्षा से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, यूनिट टू में आपका विशेष आवश्यकता बालक से रहेगा, यूनिट थ्री में देखिए आपका थोड़ा सी नाइन जो होता है ना असेसमेंट फॉर लर्निंग आपका, इसमें आकलन मूल्यांकन से क्वेश्चन दे देता है कि बच्चा का आप कैसे मूल्यांकन कीजिएगा, समझे। तो देखिए इसमें एक हम क्वेश्चन लेके आए हैं कि अनुकूलन क्या है, कक्षा कक्ष अधिकम परिस्थिति के अनुकूलन पर प्रकाश डाले। या क्वेश्चन ऐसे भी रहेगा कि सामान्य शिक्षा में जो बालक होते हैं उन अनुकूलन कैसे कर पाते हैं, मतलब क्वेश्चन जहाँ भी अनुकूलन से रिलेटेड मिले आंसर आप यही लिख दीजिएगा, समझे। और देखिए इसमें आप एक सतत व्यापक मूल्यांकन पढ़ लीजिएगा कि पूछता है कि सामान्य शिक्षा में जो बालक होता है उसका हम मूल्यांकन या सतत व्यापक मूल्यांकन या आकलन दे, कोई भी दे, आप वही आंसर लिखिएगा, समझे। तो देखिए एक वो पढ़ लीजिएगा और एक ये पढ़ लीजिएगा, और कोई भी क्वेश्चन आए, देखिए कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं आएगा जिसका आप आंसर नहीं लिख सकते। इतना दिन से तो पढ़ रहे हैं लेकिन क्वेश्चन छोड़िएगा नहीं, तीनों क्वेश्चन टच करके आइएगा, समझे। तो देखिए प्रस्तावना में लिखा हुआ है कि प्रत्येक जीव जब जन्म लेता है तो वो वातावरण से स्वाभाविक रूप से अनुकूलन करता है और समाज, अ, सामंजस्य स्थापित करना शुरू करता है। देखिए अगर सिंपल समझिए कि मान लीजिए आप जन्म लेते हैं, देखिए बच्चा क्या होता है कि जन्म लेते ही रोने क्यों लगता है, क्योंकि देखिए जो गर्भाशय का जो, जो यूटेरस का जो माहौल होता है ना, वातावरण आता है, वो उसको बाहर नहीं मिल पाता। इसलिए देखिएगा बच्चा जब जैसे जन्म लेता है वैसे ही रोने लगता है, समझे। तो वही करा है कि प्रत्येक जीव जब जन्म लेता है तो वो वातावरण से स्वाभाविक रूप से अनुकूलन करना, समाज, सामंजस्य स्थापित करना शुरू कर देता है। जो जीव वातावरण में अनुक्रिया करने में समर्थ नहीं होता है वे जीव का नाश हो जाता है। मान लीजिए देखिए अनुकूलन क्या होता है, सिंपल समझिए। देखिए मान लीजिए अब जम्मू कश्मीर के आदमी को अब हम यहाँ पर ले आ देंगे, मतलब बिहार में ले आ देंगे, तो वहाँ पर ठंडा अधिक पड़ता है और यहाँ पर गर्मी अधिक पड़ता है, तो वो उसके लिए यहाँ पर अब उसको ठंडी के लिए क्या या गर्मी के लिए अनुकूलन करना पड़ेगा और उसको यहाँ जैसा रहना पड़ेगा, समझे। तो नहीं अनुकूलन पर कर, कर पाएगा तो क्या होगा कि वो मर जाएगा। तो वही चीज़ लिखा हुआ है कि जो जीव वातावरण से अनुक्रिया करने में असमर्थ होते हैं वे जीव का नाश हो जाता है, और वे जीव अनुकूलन करने में सक्षम होता है उसका अस्तित्व बना रहता है। यानी करा जो अनुकूलन करेगा उसका अस्तित्व बना रहेगा, जो अनुकूलन नहीं करेगा उसका क्या होगा कि अस्तित्व नहीं बना रहेगा, समझे। फिर लिखा हुआ है अनुकूलन के द्वारा ही जीव वातावरण से कुछ ना कुछ सीखता रहता है और उसी के अनुकूल अपने आप को ढाल लेता है। देखिए जैसे गर्मी आता है तो हम लोग क्या सूती वस्त्र पहन लेते हैं, ये चीज़ सीखे ना। ठंडी आता है तो हम लोग ऊनी कपड़ा पहनने लगते हैं, तो क्या है कि अनुकूलन से ही सीखे, समझे। अब मान लो कि ठंडी के दिन में हम सूती कपड़ा पहनेंगे तो हमारा हैप्पी बर्थडे हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, हैप्पी बर्थडे समझ रहे हैं ना, चल जाइएगा नाश हो जाएगा। तो यही कहने का मतलब हुआ कि अनुकूलन के द्वारा ही जीव वातावरण में कुछ न कुछ सीखता रहता है और उसी के अनुकूलन अपने आप को ढाल लेता है और उससे अपने व्यवहार में अपनाता है तथा उसको समय समय पर परिवर्तन करते रहता है। गर्मी के समय में हम गर्मी सूती वस्त्र पहनते हैं, ठंडी के समय हम ऊनी कपड़ा पहनते हैं, समझे। अब देखिए अनुकूलन की परिभाषा क्या लिखा हुआ है।
कि किसी विशेष वातावरण में सुगमता से सुगमतापूर्वक जीवन व्यतीत करने एवं वंश वृद्धि के लिए जीवों के शरीर में रचनात्मक एवं क्रियात्मक अस्थायी परिवर्तन उत्पन्न करने की प्रक्रिया। यानी अनुकूलन क्या है आपका कि किसी विशेष वातावरण में सुगमतापूर्वक जीवन व्यतीत करने एवं वंश वृद्धि के लिए जीवों के शरीर में रचनात्मक एवं क्रियात्मक अस्थायी परिवर्तन उत्पन्न करने की प्रक्रिया है, समझे। अब देखते हैं कक्षा कक्ष अधिगम परिस्थिति का अनुकूलन। या देखिए जब बच्चा जब देखिए एक और चीज़ बताते हैं कि जब बच्चा देखिए मान लीजिए समावेशी कक्षा तो उसमें समान बालक भी रहेगा, आपका विशिष्ट बालक भी रहेगा, मतलब विकलांग बच्चा रहेगा, मंदबुद्धि बालक रहेगा। तो देखिए मंदबुद्धि बालक वहाँ पर अनुकूलन या समायोजन करने में उसको दिक्कत होगा। तो वही चीज़ लिखा हुआ है कि कक्षा कक्ष अधिगम परिस्थिति का अनुकूलन लिखा हुआ है। कक्षा कक्ष में अधिगम हेतु अध्यापक को निम्नलिखित तथ्यों को ध्यान में रखना चाहिए। पहला है भौतिक वातावरण की व्यवस्था, भौतिक मतलब उसकी जो जो आवश्यकता है उसका व्यवस्था करना चाहिए। दूसरा क्या है, अनुदेशात्मक वातावरण का संगठन। तीसरा आपका है शिक्षा की तकनीक प्रयोग। चौथा आपका है भौतिक वातावरण की व्यवस्था। देखिए अब भौतिक वातावरण की व्यवस्था क्या है, अरे दो बार लिखा गया है, समझे, इसको मतलब आप अथी कर लीजिएगा, समझे। देखिए लिखा है भौतिक वातावरण की व्यवस्था में क्या होगा। देखिए लिखा है भौतिक वातावरण की व्यवस्था के लिए अध्यापक को बहुत से तत्व ध्यान में रखने होते हैं जो निम्नलिखित है। पहला आपका है कि कक्षा में फर्श साफ हो, डेस्क तथा उपकरण पर बिखरी वस्तु को व्यवस्थित करना है तथा बाधा रहित कक्षा का निर्माण करना है। दूसरा आपका है कि कक्षा का एक औसत तापमान हो, तापमान हो, अच्छा प्रकाश आती हो, ध्वनि का अच्छा प्रवाह हो जिससे बालक को पढ़ने कठिना पढ़ने कठिनाई न हो और वे वे पढ़ने में रुचि ले सके। तीसरा आपका है कि कक्षा का फर्नीचर आरामदायक, आकर्षक तथा सुगमता से एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने योग्य हो। चौथा आपका है पाठ सहगामी क्रियाकलाप करने के लिए पर्याप्त स्थान की व्यवस्था हो, क्योंकि विकलांग बच्चा भी होगा। अब देखते हैं अनुदेशात्मक वातावरण का संगठन। लिखा हुआ है कक्षा में अनुदेशात्मक वातावरण के अंतर्गत प्रक्रिया सामग्री को सम्मिलित किया जाता है। इसमें अध्यापक पाठ्यक्रम तैयार करता है, विद्यार्थी का समूह बनाता है, विद्यार्थियों में कौशल अथवा निपुणता की प्रस्तुतिकरण की व्यवस्था करता है। इस प्रक्रिया का सीधा प्रभाव विद्यार्थी की उपलब्धि पर पड़ता है। कक्षा वातावरण में अध्यापक को ध्यान में रखने योग्य मुख्य सिद्धांत निम्नलिखित है। पहला आपका है कि पाठ्यक्रम, कौशल, सूचनाओं का संगठन तथा विषयों का क्रियाकलाप बालकों की रुचि के अनुरूप हो। दूसरा है कि कक्षा में विभिन्न प्रकार का बालक होते हैं, उनका अधिगम स्तर अलग अलग होता है, अतः अतः इसी अधिगम स्तर के अनुसार उनका समूह बनाना चाहिए तथा उनमें परिवर्तन करते रहना चाहिए। तीसरा आपका है कि कक्षा में अवलोकन की व्यवस्था करना चाहिए, इससे बालक को पृष्ठ पोषण मिलता है यानी फीडबैक मिलता है। चौथा आपका है कि विद्यार्थियों के व्यवहार सुधारने के तथा अच्छे व्यवहार के प्राप्ति हेतु कक्षा में ऐसे नियम तथा नियमित कार्यक्रम बनाना चाहिए जो आसानी से बालक समझ सके, उसे ग्रहण कर सके।
पांचवा आपका है कि अध्यापक को विद्यार्थियों को बार बार निरीक्षण करने, उसके आधार पर एक अभिलेख तैयार करना चाहिए जो कि विद्यार्थी की योग्यता के अनुरूप हो। अब देखिए तीसरा आपका है शिक्षा के तकनीक प्रयोग। लिखा गया है शिक्षा के तकनीक प्रयोग आधुनिक काल के बड़े पैमाने पर हो रहा है। इसके अंतर्गत आधुनिक तकनीक से सुव्यवस्थित अनुदेशात्मक प्रविधियाँ, प्रक्रियाओं का व्यवहार में परिवर्तन, उपकरणों का उच्च तकनीक माध्यम तथा अधिगम साधन सम्मिलित है। इंटरनेट, यूट्यूब, मोबाइल, रेडियो तथा कंप्यूटर ने शिक्षा के उत्पादकता, गुणवत्ता तथा उपलब्धता के क्षेत्र में क्रांति ला दी है तथा इससे बड़े पैमाने पर छात्र लाभान्वित भी हो रहे हैं। उदाहरण के तौर पर वर्तमान समय में पूरा विश्व लगभग दो लाख से कोरोना जैसे महामारी से ग्रसित है। इससे शिक्षा व्यवस्था पूरी तरह विफल हो जाती है अगर शिक्षा के तकनीक का प्रयोग नहीं हुआ होता। सही बात है, कोरोना में यदि मान लीजिए अब नेट नेट वाला सिस्टम नहीं था, पूरा पढ़ाई लिखाई क्या होता है, चौपट हो जाता। फिर लिखा है वर्तमान समय में वैश्विक स्तर पर विद्यालय, कॉलेज एवं महाविद्यालय लगभग बंद की स्थिति में है, फिर भी तकनीक के माध्यम से छात्र अपने घर बैठे शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। चौथा आपका है समय एवं साधनों का प्रबंधन। देखिए वहाँ पर जो छूटा था वहाँ पर लिखना है समय एवं साधनों का प्रबंधन। लिखा है समस्त अधिगम वातावरण का प्रबंधन होने के नाते अध्यापक अधिगम साधनों का स्थान, संगठन तथा प्रयोग का देखभाल करता है। इसे निम्नलिखित बिंदुओं से समझा जा सकता है। पहला आपका है अनुदेशन का समय। अध्यापक को कक्षा के नियमित कार्यक्रम को छोटे छोटे खंडों में बांट देना चाहिए तथा विद्यार्थियों को बतला देना चाहिए कि किस समय कौन सा क्रियाकलाप किया जाए। फिर फिर लिखा है फिर नीचा कि नियमित कार्यक्रम संबंधी कुछ सुझाव निम्नलिखित है। पहला है छोटे कार्यक्रम से बड़े कार्यक्रम की ओर बढ़ना, दूसरा है खाली समय के लिए कार्यक्रम का आयोजन करना, तीसरा है ऐसे कार्य जो एक दिन में समाप्त हो जाए, चौथा है निश्चित कार्यक्रम से परिवर्तित कार्यक्रम की ओर बढ़ना, चौथा है पांचवा है निश्चित कार्यक्रम प्रदान करना, सॉरी नियमित कार्यक्रम प्रदान करना। अब देखते हैं अनुदेशात्मक सामग्री। विद्यार्थियों की अधिगम सहायता के लिए अनुदेशात्मक सामग्री का चुनाव करते समय इस बात पर ध्यान रखना चाहिए कि अनुदेशात्मक सामग्री कब तक कार्य करेगी, इसे कब कितने विद्यार्थी प्रयोग कर सकते हैं, किसकी बनावट कैसी है तथा अनुक्रिया स्तर कैसी है। तीसरा आपका है कठिनाई हेतु कार्यक्रम। यदि अध्यापक को समस्त अनुदेशनों को प्रयुक्त करने में कठिनाई हो रहा हो तो अपने साथी अध्यापक से सहायता ले सकते हैं। देखिए आपका सुभाष चौहान का ये मतलब लिखा हुआ है, समझे, मेरे दोस्त ही हैं, और निष्कर्ष आप इसी से लिख सकते हैं, समझे। तो ये देख लीजिएगा। और आप इसके अलावा देखिए कोई भी क्वेश्चन पूछे आप लिख सकते हैं, लेकिन आप क्योंकि देखिए एक और चीज़ बताते हैं कि इसमें आपको तीन घंटा समय मिलता है और तीन ही क्वेश्चन लिखना रहता है, इसीलिए आप आराम आराम से लिख सकते हैं। Thank you.